जीवन की हर एक समस्या ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह से होती है। यदि हम थोड़ा सा वेट करें, थोड़ी प्रतीक्षा करें तो वो हरी हो जाती है। इसलिए धैर्य रखें, प्रयास करें, समय तो बदलना ही है, समस्या का अंत तो होना ही है। तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो। हेलो, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब लोग? वेल, आज मैं बात करने वाली हूँ diabetes के बारे में, यानी शुगर की बीमारी के बारे में। diabetes या शुगर की प्रॉब्लम के बारे में एक मिथ है कि एक बार अगर ये प्रॉब्लम हो गई, diabetes की बीमारी आपको हो गई, तो फिर ताउम्र आपको दवाई या फिर इंजेक्शन के रूप में इंसुलिन लेना ही पड़ेगा। ये कभी ठीक नहीं हो सकती है, सिर्फ इसे कंट्रोल किया जा सकता है। वेल, आपको बता दूं, इसके पीछे भी एक कारण है। कारण ये है कि एलोपैथी में आज तक कोई ऐसी दवा ही नहीं बनी जो diabetes को ठीक कर दे। एलोपैथी में जो दवाइयाँ हैं वो केवल शुगर को कंट्रोल कर सकती हैं, आपके ब्लड शुगर लेवल स्पाइकअप्स ना हो उनको रोक सकती है, लेकिन diabetes की बीमारी को जड़ से ख़त्म नहीं कर सकती। इसीलिए डॉक्टर्स आपको कहते हैं कि एक बार आपने ये दवा शुरू कर दी है तो इसे खाते जाओ, इससे शुगर कंट्रोल रहेगी, पूरी उम्र ये खानी ही खानी है। बट आपको बता दूं, आयुर्वेदा में और एक्यूप्रेशर में हर एक मर्ज का इलाज है। Diabetes is a lifestyle disease. अगर आयुर्वेदा के हिसाब से अपने लाइफस्टाइल में थोड़े बहुत चेंजेस कर लें तो diabetes को भी रिवर्स किया जा सकता है, शुगर की बीमारी को जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपनी diabetes को रिवर्स किया है केवल थोड़े बहुत लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस करके, योगा के सहारे, एक्यूप्रेशर के सहारे और अपनी डाइट में थोड़े से चेंजेस करके। तो आज ऐसा ही थ्री स्टेप प्रोसेस आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि आपकी शुगर की बीमारी को कंट्रोल करने में और रिवर्स करने में बहुत बहुत लाभदायक है और बॉडी का एनर्जी लेवल भी बढ़ेगा। तो ये थ्री स्टेप प्रोसेस है जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ एक्यूप्रेशर पॉइंट्स, साथ ही साथ डाइट में क्या लेना है, क्या लाइफस्टाइल चेंजेस करने हैं वो भी बताऊंगी, और लास्ट में बताऊंगी हस्त मुद्राएं यानी कि हैंड योगा पोस्चर। तो ये थ्री स्टेप प्रोसेस अगर आप करते हैं ना तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं एक्यूप्रेशर पॉइंट से। वेल, diabetes की जड़ छुपी हुई है आपके पेनक्रियाज में। पेनक्रियाज एक इंसुलिन हार्मोन बनाता है, सिक्रीट करता है, जो कि आपकी ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ने नहीं देता है। जो भी ग्लूकोज आपके शरीर में बनता है उसे वो ब्लड स्ट्रीम के जरिए बॉडी के हर एक सेल तक पहुंचाता है ताकि उसे एनर्जी मिल सके और वो सेल अच्छे से काम कर सके। diabetes होने पर क्यों आपकी आंखें वीक होना शुरू हो जाती हैं, क्यों हार्ट प्रॉब्लम हो जाती है, क्यों आपकी स्किन खराब होनी शुरू हो जाती है, क्यों आपका डाइजेशन ठीक से काम नहीं करता है, क्योंकि बॉडी का हर एक सेल वीक पड़ता जाता है। इंसुलिन क्योंकि आपकी बॉडी में कम बन रहा है या आपकी बॉडी इंसुलिन के प्रति सेंसिटिव नहीं है, यानी पैनक्रियास अगर अपना सही काम नहीं कर रहा है तो क्या होगा, आपने जो खाना खाया उससे आपके ब्लड में ग्लूकोज आया, एनर्जी आई और वो एनर्जी ब्लड स्ट्रीम में ही रह गई, लेकिन उस सेल तक नहीं पहुंची जहां पर उसे पहुंचाने की जरूरत है। तो ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ता जाता है और जहां जिस अंग को एनर्जी चाहिए वहां तक पहुंच नहीं पाती है। अब बॉडी को क्योंकि किसी तरीके से तो निकालना है ब्लड स्ट्रीम से बढ़ा हुआ ग्लूकोज, तो वो फिर यूरिन के जरिए बाहर निकालती है। इसलिए diabetic पेशेंट्स को बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है, जिससे किडनी पर बुरा असर पड़ता है और किडनीज भी वीक होती जाती हैं। तो काम कहाँ करना है? काम करना है पेनक्रियाज पर, उसकी फंक्शनिंग को इम्प्रूव करना है ताकि इंसुलिन सही मात्रा में बने और आपके शरीर के हर अंग तक वो एनर्जी, वो ग्लूकोज पहुंच पाए जहां उसकी ज़रूरत है। तो पेनक्रियाज का पॉइंट है आपके राइट हैंड में, आपकी इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच में यहाँ से ये लाइन जाएगी और ये जाएगी आपके अंगूठे के बेस तक, यहाँ तक। ये आपको इस तरीके से स्टिमुलेट करना है पॉइंट। कभी भी कर सकते हो और कहीं भी कर सकते हो, दिन में किसी भी टाइम कर सकते हो। बस आपको इस तरह से ये पॉइंट्स दबाने हैं एक से दो मिनट के लिए। दिन में दो तीन बार कर लीजिए और खाना खाने से पहले करेंगे तो बहुत ही अच्छा है इस तरीके से। ये तो हुआ राइट हैंड का पॉइंट। लेफ्ट हैंड में कहाँ दबाना है? ये जो अंगूठे के नीचे का पार्ट होता है, आपको इस तरह से ये चारों फिंगर्स से इस तरह से दबाना है लेफ्ट हैंड में। मैं तो ये कहूंगी तीनों टाइम जब आप खाना खाने वाले हैं, खाना खाने से पहले दस पंद्रह मिनट पहले ये दो एक्सरसाइजेज आपने कर लेनी है। तो ये आप करके देखिए हफ्ता दस दिन, बहुत अच्छे नतीजे मिलेंगे। ये तो हुए एक्यूप्रेशर पॉइंट्स। अब लाइफस्टाइल में क्या-क्या चेंजेस करने हैं। सबसे पहली बात तो आपको थर्टीन टू फोर्टीन आवर्स की फास्टिंग करनी है। फास्टिंग इन द सेंस आप एक विंडो रखेंगे टेन आवर्स का, जिसमें आप अपने तीनों मील्स कंप्लीट करेंगे और बाकी के फोर्टीन आवर्स आप सिर्फ पानी ले सकते हैं और कुछ मत लीजिएगा। तो ये फोर्टीन आवर्स आपकी बॉडी डिटॉक्सिफाई होगी, बॉडी से टॉक्सिन्स बाहर निकलेंगे, बॉडी के अंदर रिपेयर वर्क चलता है, ठीक है। अब बॉडी रिपेयर होगी तो बॉडी अच्छे से काम करेगी। डाइट में आप जितने कार्ब्स लेते हैं ना, उसका दुगना fibre and vitamin and minerals आप सब्जी या सैलड की फॉर्म में लेंगे।
सपोज आप एक रोटी खाते हो तो उसके साथ दो कटोरी आप सब्जी लोगे, अगर दो रोटी खाते हो तो दो कटोरी सब्जी, साथ में दो कटोरी के करीब आप सैलेड लोगे। तो अपनी डाइट में फाइबर की क्वांटिटी इंक्रीज कर दो, आपकी बॉडी से सारे टॉक्सिन्स निकल जाएँगे, बॉडी डिटॉक्सिफाई हो जाएगी, देखना आपकी diabetes आपको छोड़ के चली जाएगी। ग्रीन्स एंड हर्ब्स अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। ग्रीन्स में स्पिनच, वीट ग्रास, गेहूँ के ज्वारे, बार्ले ग्रास और सहजन, मोरिंगा, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और हर्ब्स में सिनेमन यानी कि दालचीनी, मेथी, आंवला, जामुन, ये तीन चार चीज़ें ऐसी हैं जो कि diabetic या फिर प्री diabetic स्टेज में जो लोग हैं उनको ज़रूर लेनी चाहिए। इनफैक्ट डेली लेनी चाहिए, क्योंकि ये सब चीज़ें आपकी इंसुलिन की सेंसिटिविटी को भी बढ़ाती हैं और साथ ही साथ पैनक्रियाज की हेल्थ को सुधारती हैं, उसके लिए टॉनिक का काम करती हैं। अब आप कहोगे कि इतनी सारी चीज़ें एक दिन में एक साथ कैसे लें, तो उसका उपाय मैं आपको बता रही हूँ। आप ले सकते हैं ये OZiva super food greens and herbs for diabetics and pre diabetics. इसमें है six alkalizing greens like spinach, moringa, barley grass, wheat grass, ये सब है इसके अंदर। साथ ही साथ फाइव शुगर कंट्रोल हर्ब्स हैं जैसे कि सिनेमन, फेनुग्रीक सीड्स यानी कि मेथी के दाने और आंवला है इसके अंदर, जामुन की गुठली का पाउडर है इसके अंदर, और साथ ही साथ चार एंटीऑक्सीडेंट्स भी हैं जो कि आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करते हैं। ये आपके लिवर एंड हार्ट की फंक्शनिंग को भी सुधारेगा क्योंकि इसमें है fennel seeds, lemon, pomegranate, tamarind and amla. तो अगर आपकी भी diabetes बॉर्डर लाइन पर है और आप प्री diabetic स्टेज में हैं, या फिर अगर आप diabetes की टेबलेट भी ले रहे हैं या इंजेक्शन भी ले रहे हैं, साथ साथ इसे कंज्यूम करना शुरू कर दीजिएगा।
OZiva is a well known brand, चाहे इनका कोलेजन पाउडर हो या फिर बायोटिन हो, बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं जिन्होंने भी इसको यूज़ किया है। And this particular product OZiva superfood greens and herbs for diabetes and pre diabetics is also very very good और रिजल्ट्स इसके बहुत ही अच्छे हैं।
मैं बता देती हूँ आपको OZiva super food greens and herbs को आपको कंज्यूम कैसे करना है। आपको लेना है एक गिलास पानी, उसमें आप दो स्कूप्स यानी कि तकरीबन छः ग्राम आप OZiva ग्रीन्स एंड हर्ब्स का ऐड करेंगे, स्टर कर लेंगे एंड सुबह एम्प्टी स्टमक आप इस ड्रिंक को लीजिएगा। ये प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट है तो कोई भी केमिकल वगैरह इसमें नहीं ऐड किए गए हैं, ग्लूटेन फ्री है एंड नॉन जीएमओ प्रोडक्ट है ये। एंड इसका टेस्ट भी बिल्कुल भी कड़वा नहीं है जैसा कि diabetic जूसेस का होता है नॉर्मली, क्योंकि इसमें पोमेग्रेनेट एंड ब्लैक सॉल्ट वगैरह ऐड किया हुआ है, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट है, बहुत रिफ्रेशिंग है, बहुत सूदिंग है एंड मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक इसको लेने में कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है।
OZiva superfood greens and herbs का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर ज़रूर दे दूंगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप इसे अपने लिए खरीद सकते हैं। और एक बात जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है diabetes and pre diabetic state के लोगों के लिए, वो ये है कि आप 40 मिनट की वॉक या फिर कोई भी एक्सरसाइज डेली ज़रूर कीजिएगा। ये आपके पेनक्रियाज की हेल्थ को भी सुधारेगी, साथ ही साथ आपके ब्लड शुगर लेवल भी स्पाइक अप नहीं होंगे। 40 मिनट्स की एक्सरसाइज कंपलसरी है जो भी pre diabetic and diabetic stage पर है। अब मैं आपको बता देती हूँ हस्त मुद्राएं यानी कि hand yoga posture. First is Rudra mudra. Rudra mudra क्या करती है? रुद्र मुद्रा आपके शरीर से सारे टॉक्सिन्स को रिलीज करती है और साथ ही साथ इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाती है। अपने लेफ्ट हैंड पर अपने राइट हैंड को इस तरह से रखेंगे कि, कि राइट हैंड की जो इंडेक्स फिंगर है वो लेफ्ट हैंड के थंब पर आए और राइट हैंड की जो स्मॉल फिंगर है, लिटिल फिंगर है, वो लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर पर आए, इस तरीके से। ये देखिए, ये है लेफ्ट हैंड की थंब जिसके ऊपर राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर आई है, और ये है लेफ्ट हैंड की और ये है लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर जिसके ऊपर राइट हैंड की लिटिल फिंगर है। अब आपको इस तरीके से दबाना है अपने हाथ को हल्का हल्का। बहुत इफेक्टिव मुद्रा है पेनक्रियाज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। ये आप करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। साथ ही साथ कपालभाति 10 मिनट, वॉकिंग 40 मिनट्स और 14 घंटे की फास्टिंग, और साथ ही साथ ग्रीन्स एंड हर्ब्स अपनी डाइट में इंक्लूड कीजिए। फ्रेश कर सकते हैं तो वैसी तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि एक दिन में इतने सारे ग्रीन्स एंड हर्ब हम कंज्यूम करें, तो आप ये OZiva super food greens and herbs ले सकते हैं। एंड सबसे स्पेशल बात इसकी ये है कि ये कोई नॉर्मल सुपर फूड नहीं है, इसे diabetes and pre diabetic state के लोगों के लिए स्पेशली डिज़ाइन किया गया है। मेल फीमेल सभी इसे ले सकते हैं। टाइप 1 टाइप 2 डायबिटीज़ में इसे लिया जा सकता है। तो ये 3 स्टेप आप कर लीजिएगा। 15 दिन में अगर आपका शुगर लेवल कंट्रोल में ना आए तो कहना। तो ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। Please hit the like button, thumbs up का बटन नीचे उसे ज़रूर दबा देना, क्योंकि यही बनता है मेरी मोटिवेशन, मेरी इंस्पिरेशन आप लोगों के लिए वीडियोस लाने की। और अगर आपने ऑलरेडी लाइक कर दिया है तो मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार, और एक अच्छा सा वीडियो लेकर कल फिर आपके सामने हाजिर हो जाएगी आपकी पूजा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए।